दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं DZTIC के वायरलेस माइक के बारे में क्योंकि बजट रंज के अंदर आने वाला ये माइक इस वक्त बहुत ही जादे इसका सोर हो रहा है मार्केट में काफी जादे नाम हो रहा है तो इसको प्रापर तरीके से हम लोग चेक करेंगे क्योंकि ये बहुत ही बजट रंज के अंदर आ रहा है ये मात्रे एक हजार रुपे के अंदर आने वाला है और इसके अंदर दो मॉडल है एक है DWM-01-001 और एक है DWM-002 जो 01 है, 001 जो है ये टाइप C है और 002 जो है ये लाइटनिंग पोर्ट के साथ में यानि कि ये है इस्पेसली आईफोन के लिए दोनों के लिए मॉडल निकाला हुआ है मैंने अभी दोनों को ही मंगाया हुआ है इस्पेसली चेक करने के लिए कि ये कैसा है इसको हम प्रापर तरीके से चेक करेंगे कि इस्टूडियो के अंदर इसका क्या परफर्मेंस रह रहा है और इस्टूडियो के बाहर इसका क्या परफर्मेंस रह रहा है और इसको हम लोग कंपेरिजन करेंगे बोया के माइक के साथ में क्योंकि इसका भी price 700-800 रुपे के आसपास में ही आता है तो ये wired mic जो wire के साथ में आता है और ये wireless mic दोरों में क्या differences रहता है sound के अंदर, sound quality के अंदर ताकि समझ में आ सके कि क्या ये wireless mic लेने लाइक है इसको हम proper तरीके से समझेंगे सबसे पहले हम इसको unboxing करते है तो सबसे पहले हम लोग type C को unboxing कर लेते हैं इसके अंदर एक ये paper मिल जाता है और ये pouch इसके अंदर मिल रहा है बाद में इसको रखने के लिए ताकि आप traveling के दावरान इसको कहीं पर भी use कर सकें और इसको इसके अंदर रख सकें और इसके अंदर जो है दोनों माइक आ जाता है दोनों माइक नहीं एक ही माइक है और एक जो है यानि कि एक receiver है और एक transmitter है यहां से आप देख सकते हैं यह transmitter है जो कि directly आपके mobile के अंदर लग जाएगा यह especially mobile के लिए बना हुआ है camera के लिए नहीं है यह mobile के लिए है तो इस तरीके से यह type C का है और यह आपके transmitter है जो कि transmit करेगा यह आपके caller पे लगने वाला है और इसके अंदर अगर हम बात करें तो और कुछ नहीं है यहां पर इसको charge करने के लिए lead मिल जाती है USB type A to type C ताकि आप इसको charge कर पाएं और उसी प्रकार same जो है यहां पर आपको मिल जाता है pouch इसके अंदर भी देखने को मिल जाता है और इसके अंदर भी आपको guide मिल जाती है और यहां पर जो port है यह lightning port आपको apple के लिए मिल जाता है apple के phone के लिए और बाकी जो transmitter है दोनों में same ही लग रहे है इस तरीके से दोनों है हम लोग type C को check करेंगे और वैसे जो है check कर लिया है मैंने iPhone के अंदर भी दूसरा type C को हम लोग check करेंगे Redmi Note 9 Pro के अंदर और iPhone 12 में भी हमने check किया है तो दोनों में performance दोनों का बराबर है बाकी हम लोग comparison करेंगे Redmi के अंदर इसको use करके जिसके अंदर जो है हम लोग ये बोया को भी लगा करके check करेंगे और यहां type C wireless mic को भी लगा करके check करेंगे सबसे पहले हम लोग check करते हैं wireless mic और उसके बाद हम बोया में भी check करेंगे देखेंगे क्या differences आ रहा है तो दोस्तों अभी जो आप आवाज सुन रहे हैं यह Sony के mic से है जो अभी हमारे camera पे लगा हुआ है और जो normal हमारी सारी videos के अंदर होती है अब हम shift होते हैं इसके mic पर इसका आवाज जो है हम record करेंगे Redmi के Note 9 Pro में जो की हमारे हाथ में है इसके अंदर अब हम record करेंगे तो दोस्तों आप जो आप आवाज सुन रहे हैं यह BZTEC के mic से है हमारा volume में ने कोसिस किया है वही रहने दूँ अभी फिलहाल कुछ चल नहीं रहा है सब कुछ बिल्कुल भी silent mode के अंदर है हम बाहर भी जा करके इसको check करेंगे और सबसे बड़ी बात इस mic किये है कि आप direct इसको लगाईए और जो है इसके transmitter को on कीजिए direct connect हो जाता है किसी भी mobile के camera से direct connect हो करके recording स्टाट कर देता है बोया में ये problem आती है कि इसकी 3.5 जो jack है इसको जब आप लगाएंगे तो open camera मांगता है open camera का जो app होता है उसके अंदर जा करके आपको option मिलता है ताकि आप जा करके वहाँ से external mic को select करें उसके बाद back जा करके ये काम करता है ये एक थोड़ा सा problem होती है बोया माइक के साथ में लेकिन हम quality को check करेंगे अभी हम लोगों ने check किया कि इसके साथ में क्या आवाज आ रही है अब हम shift होंगे बोया पर और देखेंगे कि उसकी quality कैसी आ रही है दोस्तों इस वक्त तुझे आप आवाज सुन रहे है ये है बोया बी वाई एम वन से और जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये लगा हुआ है इस वक्त आवाज कैसी आ रही है आपको विधिवत तरीके से समझ में आ रहा होगा कि दोनों में क्या differences है सबसे ज़्यादा बिकने वाला बोया का ये माईक है और ये wireless अब जो कि बहुत अच्छा नाम हो रहा है दोनों में differences आपको पता लग रहा होगा तो ये तो रहा अंदर अब हम चलेंगे बाहर और बाहर देखेंगे कि इसका sound कैसा आ रहा है दोनों में ही हम लोग differences पता करेंगे यानि कि बोया के अंदर भी बाहर में जो नॉर्मल हवा चल रहे है उसके अंदर क्या नवाईसेज वगर होगा और साथ में हम पता करेंगे wireless वाले डीजी टेक के साथ में भी कि दोनों में क्या differences है चलिए बाहर चलते हैं और चेक करते हैं और दोस्तों आप जो आप आवाज सुन रहे हैं ये लीजी टेक के माइक से है wireless माइक से है तो अभी क्या differences आपको लग रहा है मैं बाहर हूँ हल्की फुल्की wind भी चल रही है थोड़ा मोडा इधर उधर से sound भी आ रहा है तो आपको कैसा लग रहा है मेरा जो volume है बोलने का मैं उतना ही रखने की कोशिस कर रहा हूँ जो camera के माइक से हमने किया था अब हम shift करेंगे बोया पर और वहाँ देखेंगे कि इसका sound कैसा है differences बताना ना भूलें कि बाहर में कैसा है और studio में कैसा था sound दोरों में क्या differences था बोया सही था या फिर ये DGTEC का wireless mic सही है अब हम shift होते हैं और दोस्तों आप जो आप आबास सुन रहे हैं ये बोया के BYM1 से है क्या differences लगा आपको प्लीज कमेंट में ज़रूर बताएं ये बहुत ही famous mic है जिसके बारे में आप लोग जानते भी हैं अभी नया DGTEC आया है wireless mic धूम मचा रखा है quality की बात करेंगे तो थोड़ा सा cheap type का लगता है वैसे 1000 रुपे में क्या ही आपको मिल जाएगा रोड में जाएंगे तो 22,000 रुपे आज क्या rate है और 1000 रुपे में अगर कोई wireless mic मिल जा रहा है तो और क्या ही चाहिए आपको तो दोनों में कैसा क्या differences है प्लीज अप कमेंट में ज़रूर बताएंगे तो दोस्तों इस तरीके से था Mic DZTEC का मैं उम्मित करता हूँ कि आपको differences समझ में आया होगा वो या B, Y, M1 के साथ में दोनों में से कौन सा अच्छा लगा साउंड किसका अच्छा लगा क्या differences आपको पता लगा प्लीज आप कमेंट में ज़रूर बताएं क्योंकि मुझे पता नहीं लग पा रहा है कि क्या रहा क्योंकि वो तो एरिटिंग में पता लगेगा ये recording में कर चुका हूँ तो प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लग रहा है तो इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियो को देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें नेक्ट वीडियो की इस टॉपिक पर चाहिए प्लीज कमेंट में ज़रूर बताते रहें क्योंकि सारी वीडियो आप लोग के कमेंट के हिसाफ से ही में ले करके आता हूँ मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में किसी और अच्छी इंफर्मेटी वीडियो के साथ में पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्ने बात करता हूँ, आपका दिन सुपरू